आपने इंग्लिश विंग्लिश मूवी देखा होगा और उस मूवी में श्रीदेवी ये सवाल पूछती हैं अपने इंग्लिश टीचर से कि यूएसए के पहले द और इंडिया के पहले द क्यों नहीं? तो आज इसी सवाल का जवाब ढूंढेंगे। Hi, welcome to English care, I am Vinay और आज हम देखने जा रहे हैं कि द का इस्तेमाल किन देशों के पहले करें, कॉन्टिनेंट्स के पहले करें कि नहीं, स्टेट्स के पहले करें कि नहीं। तो इस कंफ्यूजन को आज सेटल करने जा रहे हैं। तो आइए शुरू करते हैं। तो मैंने एक चार्ट प्रिपेयर किया है जिसमें मैंने नेम्स ऑफ कंट्रीज रखा है, फिर इधर नेम्स ऑफ सिटीज स्टेट्स रखा है और इधर नेम्स ऑफ कॉन्टिनेंट्स रखा है। और तब मैंने बताया है कि द यूज करेंगे या नहीं, क्रॉस का मतलब नहीं करेंगे, लेकिन साथ-साथ उसमें एक्सेप्शंस भी हैं। तो एक्सेप्शंस को मैंने इधर लिखा है। तो आइए देखते हैं। पहला है नेम्स ऑफ कंट्रीज, यानी देशों के नाम के पहले हम द यूज करें कि नहीं करें। तो यहां क्रॉस है, मतलब देशों के नाम के पहले अमूमन आमतौर पर जनरली द का यूज नहीं होता है। I live in India, not I live in the India. Japan, Japan is a developed country, वहां जापान के पहले हम द नहीं यूज कर रहे हैं। इंडिया, पाकिस्तान, फ्रांस, इटली, ये सब सारे देश हैं, इनके नाम के पहले द का यूज नहीं होता है। लेकिन कब हम कंट्रीज के नाम के पहले द यूज कर सकते हैं, एक्सेप्शन में दिया हुआ है। बेसिकली आपको दो, अगर आप दो एक्सेप्शंस याद रखेंगे तो आपके मन में यह कंफ्यूजन नहीं रहेगा कि द यूज करें या ना करें। तो पहला एक्सेप्शन है कि if the name of the country is in plural, plural में अगर किसी देश का नाम हो, यानी कि उसके नाम में एस ऐड हो, तो वहां पे आपको द यूज करना है। If the name of the country is in plural, example में द नेदरलैंड्स, द नेदरलैंड्स, उसे हॉलैंड भी कहा जाता है, लेकिन नेदरलैंड्स में आप देख सकते हैं कि आप द लग, इसमें एस है, आप देख सकते हैं यहाँ पे नेदरलैंड्स में प्लूरल है, तो यहाँ हम द यूज कर रहे हैं। यानी if the name of the country is in plural then we use the. इसके नाम के पहले हम क्या यूज करेंगे, द। आप देख सकते हैं नेदरलैंड्स के पहले द है, द नेदरलैंड्स। मालदीव्स, मालदीव्स के पहले भी आपने द देखा यहां पे यूज है, क्यों है? क्योंकि इसमें भी एस है।
the Netherlands, the Netherlands, the Maldives. यानी कि अगर कोई देश का नाम प्लूरल हो, उसमें एस लगा हुआ हो, तो उसके पहले द जरूर यूज करें, पहला। दूसरा, if the name of country has United, Republic, Democratic, बहुत सारे ऐसे देश हैं जिनके नाम में ये सब वर्ड आपको रहेंगे, यूनाइटेड, रिपब्लिक, डेमोक्रेटिक, ये सब अगर किसी देश के नाम में हो तो वहाँ द हम यूज करेंगे। आप देख सकते हैं the United States of America, यहाँ इस कंट्री के देश के नाम में यूनाइटेड लगा ही हुआ है तो यहाँ पे हम द यूज करेंगे। The check Republic, check Republic भी एक देश है जिसके नाम के पहले भी the use हुआ। क्यों यूज हुआ? क्योंकि इसमें रिपब्लिक लगा हुआ है, इसमें यूनाइटेड लगा हुआ है। ऐसे कुछ देश हैं जिनके नाम में डेमोक्रेटिक आता है, रिपब्लिक आता है, यूनाइटेड आता है। इन देशों के नाम में आप द का यूज करेंगे। The United Kingdom, the United Arab Emirates. तो ध्यान रखिए, डेमोक्रेटिक भी आता है, द जर्मन डेमोक्रेटिक. तो जहाँ पे जिस कंट्री के नाम में यूनाइटेड, रिपब्लिक, डेमोक्रेटिक हो, उसमें द का यूज करें। ऐसा नहीं हो नॉर्मल केस हो, नॉर्मल कंट्रीज है जिसके नाम में ना कुछ डेमोक्रेटिक रिपब्लिक जुड़ा हुआ है, ना ही ये प्लूरल में है, तो नहीं यूज करेंगे। बढ़ते हैं आगे, names of cities and states, यानी शहरों के नाम के पहले, स्टेट्स के नाम के पहले नहीं यूज करेंगे। शहरों के नाम के पहले, I live in Mumbai, not I live in the Mumbai. So it's wrong to say in the Mumbai या इन द सिडनी. सिडनी भी ऑस्ट्रेलिया का शहर है, ये कहना गलत है। या फिर in the UP, Uttar Pradesh, Madhya Pradesh, है ना, बिहार, इन सब के नाम के पहले हम द यूज नहीं करेंगे। यानी कि शहरों के नाम के पहले, स्टेट्स के नाम के पहले नहीं यूज करेंगे, इसमें नहीं यूज करेंगे, काट दिया मैंने। हम नहीं बोलेंगे इन द मुंबई या इन द सिडनी, हम नहीं बोलेंगे इन द इंडिया. लेकिन कुछ ऐसे हैं स्टेट्स या सिटीज हैं जिनके पहले द लगता है। The Hague, Hague के पहले द आप देख सकते हैं। The Vatican, Vatican के पहले आप द देख सकते हैं। ये दो एक्सेप्शंस आप दिमाग में रखेंगे कि इन जिन, ये दो एक्सेप्शंस ऐसे हैं जिनके पहले हम द का यूज करते हैं। The Hague, International Court of Justice है the Hague में, तो इनके पहले the use होता है। Vatican, centre of Christianity, Vatican भी है, उनके पहले भी द का यूज होता है। तो ये आपका कंफ्यूजन सॉल्व हो गया कि नेम्स ऑफ सिटीज और स्टेट्स के पहले हम नहीं यूज करेंगे। दो एक्सेप्शन यहाँ पे मैंने जिक्र कर दिया है, इसको ख्याल रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, names of continents, seven continents हैं, किसी भी कॉन्टिनेंट्स के नाम के पहले the use नहीं होगा।
Asia, Africa, Europe, जितने भी कॉन्टिनेंट्स हैं, सेवन है टोटल, इनके ना, नाम के पहले द यूज नहीं होगा। इसमें कोई एक्सेप्शन नहीं है, नो एक्सेप्शन, है ना। तो ये था आज का लेसन कि कंट्रीज के नाम के पहले द यूज करेंगे या नहीं करेंगे, कॉन्टिनेंट्स के नाम के पहले यूज करेंगे या नहीं करेंगे। उम्मीद है आपका कंफ्यूजन दूर हो गया होगा। तो please like the video, share the video, and if you have not subscribed the channel, please subscribe, and if you have already subscribed, so, so heartfelt thanks. Till the next video, take care, bye bye.